सेक्स सीडी को लेकर 12 साल पहले लाइमलाइट में आई पूर्व मिस जम्मू अनारा गुप्ता एक बार फिर सुर्खियों में आ गई है, जिसकी वजह यह बताई जा रही है कि अनारा ने अजय देवगन के नाम पर लोगों को झूठ बोलकर करोड़ों की ठगी की है और इस ठगी के बाद इलाहाबाद पुलिस ने अनारा गुप्ता के नाम पर धोखाधड़ी का मामला दर्ज किया है। इस केस के आरोपी ओम प्रकाश यादव को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है और अनारा गुप्ता के साथ उनके दूसरे दोस्तों की भी छानबीन की जा रही है। पुलिस का कहना है कि अनारा ने जिले के ओम प्रकाश यादव और कुछ अन्य लोगों के साथ मिलकर इम्पीरियल मीडिया एंड इंटरटेनमेंट नाम की एक प्रोडक्शन कंपनी बनाई थी। फिलहाल पुलिस ने इस ठगी के मास्टर मास्टरमाइंड आरोपी ओम प्रकाश यादव को गिरफ्तार कर लिया है, जबकि अनारा गुप्ता और उसके दूसरे साथियों के बारे में छानबीन की जा रही है। यह है मामला। कहा जा रहा है कि इस प्रोडक्शन कंपनी के जरिए यह प्रचारित किया गया था कि अजय को लेकर दिल वाले फिल्म का सेकेंड पार्ट बनाया जाएगा, जिसकी लागत करीबन 300 करोड़ रुपए रहेगी। अनारा के रचित संघ ने निवेशकों से यह कहा कि फिल्म में जो लोग पैसा लगाएंगे, उन्हें न सिर्फ मुनाफे में हिस्सेदारी दी जाएगी, बल्कि साथ ही हर महीने एक निश्चित रकम भी दी जाएगी, जिसे सुनकर कई लोगों ने इस फिल्म में पैसे लगा दिए। साथ ही लोगों की अजय से मुलाकात करवाने के नाम पर भी करोड़ों रुपए ऐठे किए गए। शुरुआत के कुछ महीनों में पैसे दिए गए, लेकिन जब पैसे मिलना बंद हो गए तो लोगों ने आवाज़ उठानी शुरू कर दी। जब लोग अनारा गुप्ता और उसके साथियों से परेशान होने लगे तब उन्होंने पुलिस में शिकायत दर्ज की। बात दें कि अनारा 2001 में मिस जम्मू चुनी गई थीं, लेकिन 2004 में उनकी एक सेक्स टेप मार्केट में आ गई थी, जिसके बाद वे रातों रात फेमस हो गई थीं। सेक्स सीडी के मार्केट में आने के बाद अनारा को उनकी मां और उनके तीन भाइयों के साथ अरेस्ट किया गया था।